तो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके प्यारी यूटूब चैनल लव एक्स्प्रेस भाई नितेश में मैं हूनितेश और आज हम बात करेंगे कि नो कॉंटेट रूल को कैसे फॉलो करना चाहिए और नो कॉंटेट रूल असल माईने में होता क्या है इस वीडियो क अगर आपने अभी तक हमाई यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे बेल का आइकन दबा लिजे ताकि सारी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिले और आप मेरी कोई भी वीडियो की अप्डेट मिस ना हो तो चलि मैं आपको बताता चलूँ कि नो कॉंटेक्ट रूल उसे कहते हैं जब आप सेपरेशन के दौर पे जाते हैं आपका कोई मन मुटाव हुआ होता है या रिसेंटली में ब्रेक अप हुआ होता है या कुछ समय से आप एक दूसरे से दूर रह रहे होते हैं तो आपको नो कॉं मिल ला है या ना मिल रही है कई बार ऐसा होता है कि यह सर्टेन आपकी तरफ से लिए गए होते हैं उनके भी कुछ कॉजिस होते हैं वो मैं आगे डिस्कस वीडियो में कर लूगा तो जब आप नो कॉंटेक्ट के दौरान रहते हैं तो आपको क्या करना चाहिए और क्या न काद्यम से करवा के उसको देखते रहेंगे कि उसके क्या विचार हैं वो क्या सोच रही है क्या सोच रहा है और आप इस तरह के काम करने की कोशिश करते हैं लेकिन मैं आपको बताता चलूं कि आप अगर इस तरह का काम नो कॉंटेक्ट रूल पे कर रहे हैं तो आपको बिल या कोई status उसका नहीं देखना है आपको उससे बिलकुल अलग हो जाना है दूरी बना के रख लेनी है क्योंकि जब आप no contact rule पे होते हैं तो आपको no contact rule सामने हुआले को वापस लाने से पहले अपने आपको transform करने के लिए होता है अब लोग पूछेंगे कि transformation क्या होता है देख कि certain accent से परशान हो जुगा है अब वो चाहता है कि आपके साथ वो किसी भी contact में ना रहे है लेकिन आप चाहते हो उसके साथ contact पे रहने का तो उसले contact बनाने के लिए आपको अपने अंदर transformation करना ही पड़ेगा transformation का मतलब होता है कि पहले आप जिस तरह के कपड़े पहनते थे उन में changes लाइए अपने looks में hair style पे changes लाइए अपनी activities में change लाइए ताकि आप अपने आपको सामने वाले को तो आप वापस लाना चाहते हो वो ठीक है लेकिन अपने आपको आप एक बदलाओ अपने अंदर बदलाओ लाके आईए ताकि सामने वाले को जब आप मिले और वो आपको देखे तो उसे भी लगे कि आपके अंदर disaster change हो गया है और आपके अंदर अब वो चीजे नहीं रही जिनके कारण उसने आपको block किया था या आप से दूरियां बनाई थी तो देखिए transformation जरूरी है ताकि आप अपने आपको बहतर बना सकें ना कि सामने वाले को जल्दी से अपने पास बुला सकें वो तो देखिए आप मों contact rule पे हैं आप उसको ना दिख रहे हैं ना मिल ना गरज रख रहे हैं तो वो आप से attack तो हो गई इसी को love of attraction कहते हैं कि जो चीजे आसानी से नहीं म से पर दिया तो कहीं वो दूसरे के साथ न सेट हो जएं सर बहुत दूसरे के साथ involved ना हो जाएं सर बहुत दूसरे के साथ का मतलब underground हो जाए, ना दिखें, ना मिलें, ना किसी third person से आपकी information वहां तक पहुँचे, कि आप अपनी life में क्या कर रहे हैं, वरना अगर आपके actions वहां पहुँचते रहेंगे, तो आप सिर्फ हसी के पात्र बनेंगे, आपका no contact rule अधूरा रह जाएगा, तो आप जब भी no contact rule अपना है, तो उस no contact rule के दौरान आपको कहीं भी कहीं भी किसी भी प्रकार से ना दिखना है, ना मिलना है, ना ही कोई contact होना चाहिए, और जब आप ये काम कर रहे हों, तो अपने अंदर disaster changes आपको लाने की जरूरत है, अपने आपको transform करने की जरूरत है, अपनी language में, जैस अपने hair style पे changes लाना है, अपनी language, भाषा, आपको ये दिखाना है कि आप वो हो ही नहीं जो आप पहले हुआ करते थे, और जब आपके अंदर ये unique नेस आ जाएगी, जब आपके अंदर ये changes आ जाएंगे, तो सामने वाले को third person से कहीं ना कहीं से तो पता चली जाएगा, कि अब आप उसको लेके इतनी careful नहीं हो, अब आप उसकी जिंदगी में हो या नहीं हो, या वो आपकी जिंदगी में है नहीं है, आपको फरक नहीं पढ़ता, जिस दिन आपको फरक पढ़ना बंद हो जाएगा, उस दिन सामने वाले को फरक पढ़ने लगेगा, लेकिन जब गिल हिडाओ, ना आप किसी के पैरों पे जाओ, ना अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट की धजियां उडवाते हुए, अपने आप में एक शरम, एक कुंठा का अनभव करो, तो बिना इन सब कामों को किये हुए भी आप अपने कामों को कर सकते हैं, बट उसके लिए थोड़ा सा डे हुए आप अपनी उस सफलता के आयाम को पाएंगे, जो आप चाहते थे, तो मैं आपको इस बात को और क्लियर करता चलूं, जब भी आप नो कॉंठेक्ट रूल के सिचुईशन पे हों, तो आप किसी थर्ड परसन के माद्यम से, उसके बारे में कुछ न जानिए, और कोशि हैं, जिनका आपको ध्यान रखना चलिए, तो अमीद करता हूँ, जब आप इन बातों को ध्यान रखेंगे, अपनी उन बातों को पूरा कर पाएंगे, जिनके कारण आपने इस सिचुईशन को अपनाया है, देखें, नो कॉंठेक्ट रूल में किसी को बहुत ज्यादा जिस्ते को, रिलेशन्शिप को, संबंधों को फिर से बिल्ड करने के लिए एक वो प्रयास करते हैं, जो बिल्कुल दिल से अच्छा नहीं लगता, बिल्कुल, किसी से सेपरेट होके, या जिससे आपको अदिन रात मिलना हूँ, या बाते हूँ, उससे दूरी बना लेने स किसको खुशी मिलने वाली है, तो ये खुशिया नहीं मिलती, लेकिन हाँ, ये काम किये जाते हैं, कि जो खुशिया नहीं मिलने हैं, उन खुशियों को पाने के लिए, तो उन खुशियों को आपको अगर पाना है, तो कहते हैं ना, कि अगर चोट लगी है, और मर्ज सही कर तो दवा लेनी पड़ेगी और दवा कडवी होती है तो यह वही कडवी दवाई है जिसके घूट आपको पीने होंगे और जब आप इन घूटों को पीएंगे तो डेफिनेटली यह दवा असर करेगी आपका पाटनर जो आपसे दूर है सेपरेट है नो कॉंटेक्ट पे है व आपको सफलता नहीं मिलेगी या फिर बहुत देर से मिलेगी जब वाकही देर हो जाएगी तो वो देर हो इससे पहले आप सही तरीके से नो कॉंटेक्ट रूल को फॉलो कर ले और अपने उन प्रयासों में जल्द ही सफलता हांसिल करें जिनके लिए आप नो कॉंटेक्ट क्यों अपनाते हैं और इसको करते वक्त क्या क्या चीजे हैं जिनको ध्यान में रखना चाहिए मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में और अगर आपके पास भी हो कोई सवाल तो आप कमेंट बॉक्स में उससे पूछ सकते हैं मैं कोशिश करूँगा उस टॉपिक पे वीडि